हलो इस्टुडेंट्स पिछले वीडियो में हमने अभी तक मैट्रिक्स सिखा था इसके बाद डिटर्मिनेंट की शुरुवात की थी और डिटर्मिनेंट भी जैसा मैंने आपको बताया था कि आपके कोर्स में सेकेंड डिग्री याने की दिती कोटी का और थर्ड डिग्री याने की तरती कोटी के सार्निक ही जिसमें दो बाई दो और तीन बाई तीन रो और कालम होती है वही आपके कोर्स में वैसे भी डिटर्मिनेंट जो रहते हो इसकेर ही होते हैं तो आज जो हम करना आ आ ले हैं वो 3 by 3 याने की second order पिछले वीडियों किया थे आज हम order third याने की तरती कोटी के determinants करने वाले जिसमें 3 row 3 column है और वैसे भी आपके course में 3 by 3 के ही है तो इसमें आज की वीडियो में हमने simple question लिये हैं बाद में इसके special कुछ rules हैं उसको follow करते हुए उसका x function कैसे करते हैं operation सिखेंगे तो फिलाल आज के question ये भी जरूरी है ये भी two marks या three marks के लिए आ सकते हैं तो देखें इसमें three row और three columns हैं इसको पहले में आपको इसके elements बताता हूं कि इसमें elements का arrangement कैसा होता है किसी भी three by three के elements में determined में आपको arrangement ऐसे देखना है यहां जो element रहेगा वो a 11 12 और यह 13 कैलाता है क्यों कैलाता है 11 12 13 अभी बताता हूं 21 22 23 इसी प्रकार से 31 32 और 33 यह आपको याद रखना है कि किसी भी determined के जो elements है तो उनका numbering ऐसा हूता है इसमें इसका meaning यह है कि first row का first element है देखें row number one है row number two row number three वस्ट row का first element first row का second element first row का third element second row का first element second row का second element second row का third element इस प्रकार से पहले हमेशा row बोलना है बाद में column बोलना है ठीक है और sign भी इनके देखना है कि अगर इन दोनों का जैसे 1 प्लस 1 मैंने आपको मैट्रिक्स में बताया था कि इन दोनों elements का अगर total करते हो वो even आता है जैसे 1 प्लस 1 किया मैंने यह आपका even number आ रहा है तो यह आपका जब sum संख्याती है तो हमेशा आपको element को positive use करना है और माले जाए 1 प्लस 2 यह element ले रहा हूँ तो 1 प्लस 2 कित यह आदनी रखना है plus minus plus minus आपको इन दोनों elements को मालों मुझे इसका देखना है sign तो 2 प्लस 2 4 4 किसा है समसंख्या है even number है इसलिए positive 3 प्लस 3 6 6 भी आपका positive आएगा 2 प्लस 3 यह भी आपका किसा है 2 प्लस 3 5 है 5 और है इसलिए विशाम याने की negative आए ओके इसके बाद में हम sign का भी तो एक एक करके हम question को लेते हैं सबसे पहला question देखें आप इसमें लिखा गया है कि 3 by 3 का कोई determinant है मैंना आपको बताया था कि determinant को डेल से भी show कर सकते है question number 1 यह आपको डेल दिया है कितना है 3 4 5 then minus 6 2 minus 3 8 1 and 7 इसका आपको evaluation करना है या मान ग्याद करना है या value ग्याद करना है तो इसको आप 6 प्रकार से expansion कर सकते हैं ठीक है आप देख रहे है इदर कितने प्रकार से कर सकते हैं 6 प्रकार से 3 row है इसमें और 3 column हम चाहें तो R1, R2, R3 या C1, C2, and C3 किसी से भी수 collection इस function कर सकते हैं प्रसार करना बोलते हैं हिंदी में तो प्रसार कर सकते हैं मैं लगता जाये मैं R1 से आपको पहेले सिखाता हूँ किसी question को R1 से कर रहे हैं किसी इसको C1 से किसी से भ्याब कर सकते हैं माल ले जा इसमें हम लिख रहे हैं तो आपको यह लिखना चाहिए कि X function by R1 R1 से प्रसार करने पर एसा हिंदी में लिखेंगे अब आप R1 के elements पर ध्यान देंगे और साथ में जो मैंने आपको बताया था 11, 12, 13 उसका भी ध्यान होना चाहिए उससे आपको negative positive का idea होता है तो जिससे 3 यह 3 लिखा मैंने इसके बाद में इसका number क्या था 1 and 1 तो first row और first column को आप height करेंगे first row first column को height करने के बाद जो इसका minor बचा है 2 by 2 के बचे अगर 3 by 3 का determinant होता है तो जो minor बचेंगे वो 2 by 2 के आए तो इसका minor किसा हुआ first row first column को height करने के बाद चिपाने के बाद यह बचा है 2, 1, minus 3 and 7 then यहां आते हैं it is 12 और 12 यहने की minus बोलेंगे 1 and 2 first row and second column क्या बचा minus 6, 8, minus 3 and 7 okay फिर से देखते हैं यह 12 था 12 का meaning होता है first row second column तो यह बचे हुए elements मैंने इसी arrangement में लिखे फिर आता है यहां पर 11 हो गया 12 हो गया then 13 13 1 plus 3 4 4 means even number assumption क्या और assumption के इसलिए positive okay अरे बास वाद में positive negative का होना बहुत जरूरी है 1 and 3 first row and third column क्या क्या बचा minus 6, 8, 2 and 1 okay अब 2 by 2 का मैंने आपको पिछले वीडियों में चिखा है था इसका multiply कैसे करते हैं इन दोनों का पहले multiply होता है फिर minus sign आपको use करना है और already minus आ रहा है तो minus minus 3 फिर minus 4 इन दोनों का multiply किया 42 minus आता है बट ये खुद minus में आ रहा है इसलिए minus हो गया plus plus 5 minus 6 and minus का 16 okay ये हो गया आपका 14 and 3 17 ये 4 42 minus 24 ये minus का बचेगा 18 okay plus 5 के कारण हो गया minus का 22 51 minus minus plus हो गया 72 और minus हो गया x10 okay इस पकार से दोनों plus कर लीजिया 2 and 1 3 5 7 12 minus 1 1 0 इसको अगर आप चाहे तो c1 से करेंगे यही तरीका रहेगा मैं अगले कोशन में आपको c1 या r3 या r2 या c2 किसी से भी आप expansion कर सकते हैं उसमें आपको कोई special बस ये ध्यान रखना है जिसमें ज़्यादा 0 होते हैं उससे एक्सपंक्शन करने में आपका result जल्दी मिल जाता है इसलिए 0 जिसमें रहे उससे एक्सपंक्शन करने को prefer करना चाहें बाकिया आप किसी से भी करें ओके एक कोशन और देखते हैं देखिए आप इसका question number 2 में भी आपको इसी type का है यह आप कर लेंगे ठीक है मैं आपको बताता हम question number 3 question number 3 में आप देख रहे हैं कि थोड़ी से trigonometry का use किया गया है तो जहाँ trigonometry का use किया आप इस थोड़ी से trigonometry के कहीं पुराने formula जो अपने previous class के हैं उनका use किया गया हो तो देख लेते हैं इसमें क्या है देखो इसमें हैं आपके पास question number 3 यह del का value 0 sin of alpha minus cos alpha minus of sin alpha 0 sin of beta cos of alpha sin of beta minus में हैं समय और 7 0 अभी मैंने आपको पिछले question में बताया था कि prefer करें जिसमें जादत 0 याने इस question को करने में आपके और उन में भी 0 दिख रहा है rad two में भी दिख रहा है चाहिं किसे से परके 3 of 0 है C1 में भी दिख रहा है C2 में भी और C3 में भी तो पिछले question को मैंने आपको R1 से expression या expansion करना बताया था अब इस question को मैं आपको R2 से करके बताता हूँ देखिए आप तो जिससे भी हम expansion करते हैं प्रसार करते हैं उसको यहाँ पर लिखना चाहिए कि expansion by R2 R2 से आप expansion करने तो R2 को देखिए हम यह देखिए आप R2 को focus करेंगे और इनके elements के number को विशेश रूप से ध्यान देगे elements का number क्या है 21 है 21 बोलते से आपको ध्यान अन्शिक 2 plus 1 that is 3 3 is odd odd यानि की minus आएगा सबसे पहले बट element खुद minus में है इसलिए minus minus plus ठीक है 21 का minor क्या बनेगा minor बनाते समय हमेशा R and C आद रखना आपको क्या रखना है R and C row पहले height करेंगे बाद में column 21 तो second row और first column second row first column तो क्या बचा sin alpha minus sin beta sin alpha sin beta minus cos alpha and 0 ओके फिर से देख लेते हैं 1 ये था आपका 21 21 means second row and first column second row and first column ये elements आये थे ओके आगे बढ़ते हैं 0 0 अगर आप लेंगे भी तो क्या होगा इसके determinant के साथ में multiply होने से पूरा 0 आ जाएगा नहीं भी लिखे इसको तो आप छोड़ सकते हैं जाब भी 0 element आता है उसको expansion में आपको use करने की ज़रूरत नहीं है फिर क्या आता है sin beta कौन सा element है 21 22 23 23 is negative याने आप लिखेंगे minus sin आप बीटा 23 means second row third column second row third column क्या आया 0 cos alpha second row third column 0 cos alpha sin alpha and minus sin beta ठीक है अब इसका और value देख लेते हैं यह हुआ 0 0 minus minus plus हो गया बट बीच में minus आता है cos sin beta and cos alpha इस बगार से minus sin beta यह sin beta और यह तो हो गया 0 और minus हो गया आपका sin alpha and cos alpha अगर इसका multiply इसमें करते हैं तो क्या आना है देखें आप sin alpha का multiply sin beta और cos alpha करते हैं minus sin alpha sin beta cos alpha minus minus plus sin alpha sin beta and cos alpha दोनों same है value और negative और positive है opposite sin है इसने final answer कितना आ गया 0 कुल मिला कि तरीका वही हुआ इसका भी कि 3 by 3 के question में आपको क्या करना है 3 by 3 के question में हमेशे आपको expansion by r1 r2 r3 r c1 c2 c3 कर सकते हैं इसी प्रगार से एक question है आपका कि prove that the determinant this is independent from theta देखें थोड़ी से नई बात है इसमें इसने लिखागी है जो determinant दे रहे हम आपको यह theta से is independent from theta theta पर यह dependent नहीं है इसका मीनिंग क्या है देखो इसके solution के बाद आपको मैं बताँगा कि इसका मीनिंग क्या है हिंदिय में लिखाए कि सिद्ध करो कि यह जो सार्निक है यह theta से स्वतंत्र हैं तो independent from theta theta से स्वतंत्र कैसे हैं वो हम question करके देखते हैं इसका solution उसी प्रकार से होगा तो इसको भी अगर हम देखते हैं यह आपका determinant है del equals to x sin theta cos theta minus sin theta minus x 1 cos theta 1 and x ओके इसको भी आपको मैंने r1 से भी सिखाया अभी इस बार मैं आपको c1 से करके बताता हूँ ठीक है यहां लिख दीजिए आप x function by c1 इस प्रकार से मैंने आपको एक confidence दिलाया है कि आप किसी से भी x function कर सकते हैं छे प्रकार से अगर 3 by 3 का है तो अपने शित्रूप से 1st 2nd 3rd row से या फिर 1st 2nd 3rd column से x function कर सकते हैं माल लेज़े मैंने c1 से किया तब आपका focus इने elements पर होना चाहिए और उनके numbers पर भी ध्यान देना है negative positive के अक्षर mistake आती है तो जैसे हम यहाँ चलें यह 11 number है यहने की positive आएगा और इसका जो minor बनेगा 1st row and 1st column तो बचेगा आपका minus x 1 1 and x ओके फिर यहाँ आते हैं it is 21 and 21 is negative ठीक है 21 2 plus 1 that is 3 3 is odd ठीक है सा है odd है इसलिए minus minus क्या होगा plus sin theta 21 means 2 and 1 2 and 1 करेंगे बचा आपके पास sin theta 1 cos theta and x इसी परकार से यहाँ आए हम तो यह आपका element number कौन सा है 31 है 31 यानि की positive तो यह आया cos theta यह बचेगा आपका 31 means 3rd row and 1st column क्या बचा sin theta minus x cos theta and 1 अब देखते इसका final answer क्या आता है x के साथ में देखिए पहले हमेशा इसका multiply करना है तो minus x square minus 1 plus sin theta इसका answer देखिए x sin theta x sin theta minus 1 का multiply cos से किया cos theta इसी परकार से plus cos theta और इनका multiply करेंगे sin theta का 1 से करेंगे sin theta और minus minus हो जाएगा plus x and cos theta ओके अब यह तो simple solution क्या हमने इसमें independent वाली बात क्या है वो समझते है इसमें देखिए इसका final multiply क्या होने होला है यह देखिए यह determinant का value क्या आ रहा है minus x cube minus x minus x plus plus x sin square theta okay x sin theta minus minus sin theta cos theta minus sin theta cos theta again plus cos theta sin theta and finally x cos theta का multiply जब x cos theta से होगा तो यह होगा आपका plus x cos square theta ठीके यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जैसे यह portion sin theta cos theta sin theta cos theta से cancel होगा इसी बगार से यहाँ पर इन दोनों को अगर हम plus करते तो देखिए final step बताता हूँ आपको minus x cube minus x और इन दोनों में अगर हम common लेते हैं x तो बचा आपके पास sin square theta plus cos square theta और it will be 1 अगर यह 1 बन जाता है और x से x cancel होगा यहने इसका जो answer आएगा minus का x cube अब आपका question का solution क्या है देखे question का क्या कहना था कि prove that this determinant is independent from theta सिद्ध करो कि यह जो सार्णिक है यह theta से मुक्त है theta से स्वतंत्र है means the solution of this determinant is minus x cube इसमें कही theta का जो answer हो theta include नहीं है means it is independent from theta यह आपको prove करना था ठीक है तो यह बहुत अच्छे questions है यह simple questions थे अब थोड़े से हम अगले वीडियो में विशे सुरूप से आपको पहले rules बातूँगा और परिक्षा की द्रश्टी से जो अगला वीडियो है वो बहुत important रहेगा मान के चलिए उसी में से आपको five mass का question करना है यह तो आपके basic concept पर based है इसलिए मैंने आपको विशे सुरूप से इनकी तयारी करें अगले वीडियो को आप पिले विशे सुरूप से ध्यान से देखें ठीक है कि वो चुर्श बना से आपको भीडियो है